फिल्म उपकार में काम किया, तो उससे नाम पड़ गया भारत कुमार। इसके बाद का एक किस्सा कमाल का है। मैं अपने परिवार के साथ एक रेस्तरां में खाना खाने गया था। वहीं बाहर खड़े होकर मैं सिगरेट पीने लगा। तभी एक लड़की आई और मुझे बहुत जोर से डांट दिया कि आपको शर्म नहीं आती, आप भारत कुमार होकर सिगरेट पीते हैं? ये कहना है एक्टर मनोज कुमार का। अमर उजाला मनोरंजन डेस्क से बातचीत में मनोज कुमार ने ये किस्सा शेयर किया। बकौल मनोज कुमार, मेरा बचपन बहुत रोता हुआ गुजरा। आज भी याद करूं तो जी भर आता है। आंखों के पानी को रोक लेता हूं, लेकिन दिल का रोना नहीं रोक पाता और सबसे ज्यादा खतरनाक होता है दिल का रोना। मुझे दुख था लाहौर छूटने का, एबटाबाद छूटने का। फिर हम दिल्ली आ गए। यहाँ के हडसेन लेन में रेफ्यूजी कैंप में रहने लगे। हम तीन भाई बहन थे। छोटा भाई दो महीने का था, जब वे और माँ बीमार हुए तो हम उन्हें दिल्ली के अस्पताल में ले गए। यहाँ डॉक्टरों की लापरवाही से उसका देहांत हो गया। मैं दस साल का था। अपने भाई की मौत के बारे में सुनकर एक धक्का लगा। मैंने एक लाठी उठाई और उस समय वहां जितने डॉक्टर और नर्सें थीं, उन्हें खूब पीटा। तब तक पिताजी भी काम से लौट आए थे। उन्होंने मुझे संभाला। उसी रात उन्होंने मुझसे अपने सिर पर हाथ रखवाकर कसम दिलाई कि मैं आगे कभी नहीं लड़ूंगा या कोई मार पिटाई नहीं करूंगा। धीरे धारे वक्त बीतता चला गया। कोई पूछे कि हीरो बनने की यह कहानी कब शुरू हुई, तो राज कपूर साहब की एक फिल्म का यह डायलॉग कह देता हूँ। आज से सौ बरस पहले जब मैं दस बरस का था तब थोड़ा बहुत सिनेमा देखा करता था। राज कपूर साहब की फिल्म जुगनू देखी थी, उसमें किरदार मर जाता है। फिर दिलीप कुमार साहब की फिल्म शहीद देखी, उसमें भी किरदार मर जाता है। मैंने अपनी माँ से पूछा, बीजी आदमी कितनी बार मरता है? उन्होंने कहा, एक बार। मैंने पूछा, जो दो तीन बार मरे वो? उन्होंने कहा, वह फरिश्ता होता है। मैंने सोचा मैं फरिश्ता बनूंगा। उस समय एक फिल्म देखी थी शबनम, उसमें हीरो का नाम मनोज कुमार था। सोचा जब फरिश्ता बनूंगा तो यही नाम रखूंगा। बस ये एक चिंगारी ही काफी थी। मैंने अपने माता पिता से आज्ञा ली और वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में मैं मुंबई आ गया। मैं खुद को भाग्यवान मानता हूं कि मुझे अच्छी फिल्में मिली, लोगों ने प्यार दिया, इज्जत दी। वरना यह इंडस्ट्री तो वह इंडस्ट्री है जहां एक समय था जब दादा साहेब फाल्के ने एक स्टूडियो के बाहर खड़ा होकर केदार शर्मा से कहा था, मेरे पास काम नहीं, मुझे काम दिला दो, मैं खुशकिस्मत हूँ। लेकिन ऐसा शुरू से नहीं था। पहले बचपन में क्लास में टीचर्स ने खड़ा रखा, फिर फिल्में देखते थे तो लाइन में खड़े रहते थे, फिर स्टूडियो जाते थे तो गेटकीपर लाइन में खड़ा रखता था। उन दिनों निर्देशकों की बड़ी इज्जत होती थी, तो जब निर्देशक बैठे रहते थे तो हम खड़े रहते थे।
बैठने का मौका मिला तो बहुत बाद में। कुछ अच्छे कर्म किए होंगे मैंने, जो इस इंडस्ट्री में आ गए। मुंबई में मेरे चाचा चाची रहते थे, उन्हीं के यहाँ मैं भी रहने लगा था। लेकिन ऐसा वक्त भी आया जब ट्रेनें छूट जाने पर मैं प्लेटफॉर्म पर भी सोया। पुलिस वालों के डंडे तक आए, लोगों की गालियां सुनी, स्टूडियोज के वॉचमैन तक जलील कर दिया करते थे। लेकिन मुझे तो फरिश्ता बनना था, तो जुनून सवार था। फिर कड़ी मशक्कत के बाद वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में फिल्म फैशन में एक भिखारी का रोल मिला। मैं 19 साल का था और रोल 90 साल के एक बूढ़े भिखारी का था। फिर वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में फिल्म सहारा मिली, उसमें मीना कुमारी जी के साथ पाँच से सात सीन थे। उस दौरान निर्देशक हरनाम सिंह रवैल जी की नज़र मुझ पर पड़ी। उन्होंने मुझे पसंद किया और वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में फिल्म कांच की गुड़िया में मुझे मुख्य भूमिका दी। मेरे माँ-बाप का आशीर्वाद और मेरे गॉडफादर, वे ऊपर वाला ईश्वर था, जिसने आगे बढ़ने में मेरी मदद की। मेरा उस भगवान पर विश्वास था कि नेकी से काम करो तो फल जरूर मिलेगा, और ऐसा ही हुआ। मुझे मेरे अच्छे कर्मों का फल मिला। उसके बाद कई फिल्में मिली, लोगों ने बहुत सराहा। फिर वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में फिल्म उपकार में काम किया तो उससे नाम पड़ गया भारत कुमार। इसके पीछे भी एक कमाल का किस्सा है। मैं अपने परिवार के साथ एक रेस्तरां में खाना खाने गया था। वहीं बाहर खड़े होकर मैं सिगरेट पीने लगा। तभी एक लड़की आई और मुझे बहुत जोर से डांट दिया कि आपको शर्म नहीं आती, आप भारत कुमार होकर सिगरेट पीते हैं। मैं स्तब्ध रह गया। उसके बाद से मैंने थोड़ी सीरियस तरह की फिल्में करना शुरू किया। मैं अपनी फिल्मों में लड़कियों को हाथ लगाने से भी कतराता था कि कहीं वे होछा न दिखने लगे और सिगरेट भी छुप कर पीने लगा कि कहीं कोई फोटोग्राफर मेरी तस्वीर न ले ले। वहीं से जीवन में और अच्छे बदलाव होते चले गए। इस नाम का बोझ है मुझ पर। आज भी मैं समझता हूं कि ये जो लोगों ने हमेशा प्यार दिया मुझे, वे बहुत ज्यादा है और उसके लिए शब्द तक कम पड़ जाते हैं। मैं आज इस उम्र में भी रिटायर नहीं हुआ हूँ। आज भी काम करने की लालसा रहती है और यह दर्शकों के स्नेह और प्यार की वजह से ही है। जब देखता हूँ कि मुझे जनता इतना प्यार करती है तो कभी-कभी रो पड़ता हूँ।